नमस्कार दोस्तों, Art Visual Art में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे प्राचीन भारतीय कला के प्रमुख केंद्र के बारे में और इसमें हम बात कर रहे हैं आजकल अजंता गुफा के बारे में। तो अजंता गुफा के बारे में यह हमारी दूसरी वीडियो है और आज हम जानेंगे अजंता गुफा के भित्ति चित्रण विधि यानी कि उसकी तकनीक के बारे में। तो आइए देखते हैं अजंता की भित्ति चित्रण विधि। अजंता की गुफाओं में प्रथम शती से लेकर सातवीं शती तक लगभग 700 वर्षों से अधिक कार्य किया गया। अजंता की चित्रकला में शक, सातवाहन, चालुक्य, वाकाटक, कुषाण एवं गुप्त आदि विभिन्न संस्कृतियों का मेल हमें देखने को मिलता है, परंतु अजंता में सर्वश्रेष्ठ कार्य गुप्त काल में हुआ है। अजंता भारत का एक महान कला तीर्थ है। वहाँ चित्रकला, मूर्तिकला एवं स्थापत्य कला का तीनों का सुंदर समन्वय है। इस कला को बौद्ध कला भी कहा जाता है, क्योंकि इन गुफाओं का समस्त चित्रण वितान भगवान बुद्ध की जीवन घटनाएँ, जीवन घटनाओं एवं जन्म जन्मांतर की कथाओं से संबंधित है, जिन्हें हम जातक कथाएँ भी कह सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं अजंता की भित्ति चित्रण विधि के बारे में, यानी कि भित्ति चित्रण में जिस तकनीक का उपयोग किया गया है उसके बारे में बात करते हैं। अजंता में फ्रेस्को एवं टेम्परा दोनों विधि से चित्रों को बनाया गया है। अजंता की भित्ति यानी कि जो उसका धरातल था उसको तैयार करने के लिए गाय का गोबर, धान की भूसी, अंडे की जर्दी इत्यादि को आपस में मिलाया जाता था और इनको आपस में मिलाकर एक गाढ़ा लेप तैयार कर लिया जाता था और उसे खुरदरे धरातल पर लगाया जाता था और उसके ऊपर चूने से प्लास्टर किया जाता था। अजंता गुफा, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि उनको चट्टानों को काट कर बनाई गई है, तो उसका धरातल जो है वो चट्टानें हैं। तो चट्टानों पर यह लेप लगाने के से पहले उन चट्टानों को खुरदरा यानी कि किसी नुकीली चीज़ से खुरदरा बनाकर यह लेप उस पर लगाया जाता था और ऊपर से चूने का प्लास्टर यानी कि वाइट रंग से उसका लेप दे देते थे और उस पर फिर तभी उस पर जो है रेखाएँ यानी कि जो भी चित्रकारी करनी होती थी वे उस पर बना दी जाती थी। तो इस, इसी तरह अजंता में चित्रण के लिए भित्ति को तैयार किया जाता था। और अब हम जहाँ तक बात करते हैं रंगों के बारे में, तो वहाँ अजंता के जो भी चित्रकार थे वे गिने चुने रंगों का ही इस्तेमाल किया करते थे, जैसे सफ़ेद, लाल व गेरू रंग में से गेरू रंग का प्रयोग हमें अधिक देखने को मिलता है। इसके साथ साथ पीला, हरा और कहीं-कहीं हमें नीले रंग का प्रयोग भी देखने को मिला है।
सफ़ेद रंग चूना या खड़िया से मिलकर बनाया जाता था। हरा रंग वहाँ एक स्थानीय पत्थर होता था जिसका नाम था टेरावर्ड को उसको घिसकर हरा रंग बना लिया जाता था। और नीले रंग के बारे में कुछ विद्वानों का मानना है कि यह नील से मिलकर बनता था और कुछ का यह मत है कि यह फारस देश से आयात होता था। पीला रंग पेवड़ी से बनाया जाता था, परंतु कुछ विद्वान इसको संख्या से भी बनाया हुआ मानते हैं। और इसके अतिरिक्त गेरू, रामरज, हिरोंजी, खड़िया आदि बहुत रंगों का प्रयोग किया जाता था। लेडी हरिंगम का मानना है कि अजंता सब्ज रंग यानी कि गंदे रंग का प्रयोग किया गया था और इन्हीं से यानी खनिज रंगों से रंग बनाकर उनका प्रयोग भित्ति चित्रण में किया जाता था। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को पसंद आया होगा। तो अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।